हाई फ्रेंड्स वल्कम बेक टो वेजुके इस इंडिया तुरूस्तों आज के इस सवडियों में बात करेंगे मध्या परदेश सरकार के बारे में जहां पर एक बार फिर से सियासी गमासान शुरू होने जार और भारते जनता पार्टी को तगड़ा जटका लगने जारा है क्योंकि अब की वारसिंद्या भारते जनता पार्टी को छोड़ने के साथ है भारते जनता पार्टी को लुटाने के मूड में आ चुके और इसी कान भारते जनता पार्टी में खलबली मच चुके और मध्या परदेश में सियासी पारा चड़ चुका है तो आभी हम आपको बताएंगे कि मध्या परदेश में किस सपरकार से भारते जनता पार्टी के र जानने के लिए आप इस वीडियो को शुरू से लेकरां तक देखिएगा लेकिन दोस्तों उससे पले आप इस सनल को सब्सक्राइब कर दीजेगा और पासी में दिखरे घंटी के निसान को अवश्य दवाईएगा ताकि दोस्तों आपको आगे भी आपके काम की और मज़ब प इस से वीडियो को मिल चाहे तरो उस्तों चलिए अभी हम देखते हैं मध्यपर्देश सरकार के बारे में संपुन्चान करें और आपको बताते हैं कि किस सपरकार से मध्यपर्देश में एक बार फिर से सियासी महाबारता शुरू हो चुकिए मध्यपर्देश में इस यस्तुबाल मानना शुरू कर चुकिए जिसके बाद में भारत्य जनता पार्टी के सरकार को बड़ा नुक्षान हो सकता है जहाँ पर अपने इगड में लगे पोश्टर से गयब हो चुकिए सिंध्या और सिंध्या भारत्य जनता पार्टी से हो च लगतिये मध्य परदेश में जहां पर भारत्य जंता पार्टी के होल्डिंग्स में नहीं मिल पाई ये सिंध्या को जगह और इसी कान सिंध्या नाकू से अब भारत्य जंता पार्टी से तो बड़ी ख़बर है कि मध्य परदेश में कॉंग्रेस और भारत्य जंता पार्टी क पॉलिटिकल वार के बीच अब सिंध्या की तसुरेवी गाइब होने की खबर सामने आईए जहां पर आपने गड में लगे भारते जनता पार्ट के पोस्टर में सिंध्या को जगर नहीं मिल पाई और सिंध्या गाइब दिखे तो उस तो बात यह है कि केंद्रिया मंतरी नेंदर सिंग तोमर और सांसद विवेक नाराण के जनम दिन के उपलक्स में पोस्टर लगाएगे थे लेकिन इन पोस्टरों में भारते जनता पार्ट के तमाम बड़े निताओं के फोटो लगाएगे लेकिन यहां पर जो है सिंध गल्यारों से बड़ी खवरे निकल के सामने आ रहे जहां पर लोगों के मन में अब यह सवाल उठरा है कि क्या वाकई बार बार गल्ती हो रहे है या फिर भारते जनता पार्टी सिंध्या को अपनाने को तैयार ही नही है यानि सिंध्या को भार करना चाहती है भारते जनता ये बहुत इबड़े सवाल लोगों के मन में उठ रे और इसी कान राजनिती के सियासि गलियारों में तापमान चट चुका और भारतिय जनता पार्टी को बड़ा नुक्षान होने का अंदेशा लगा जारा है जिसके बाद में भारतिय जनता पार्टी में खलबली मत चुकी और भारते जनता पार्टी में हड़कम मसने के साथ कॉंग्रेस पार्टी में खुशी की लर दोड़ पड़ी है क्योंकि कॉंग्रेस पार्टी जो चाले चल लिए वो काम्याब होती हुई निजरारी और भारते जनता पार्टी के सरकार पर संकट और भी जाड़ा गवराता जा रहा है तो इस सब परकार से ये मध्ड परदेश के सियासी जंग को लेकर और संगराम को लेकर बहुती बड़ी खबर निकल के सामने आ चुकी थी दोस्तों यदि आपको ये संपूर्ण जान करें अच्छी लगी और पसंद आईए तो आप सबी का इस सब वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद जे इंद जे भारत और वंदे मतरम